Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज हम करने जा रहे हैं second part. Okay, so heading बना लीजिए। आज हमें क्या पढ़ना है? आज हमें पढ़ना है second part of half yearly examination 2023 में जो पेपर अभी कंडक्ट हुआ है उसका हाफ ईयरली एग्जामिनेशन का हम यहाँ पर पार्ट टू आपको पूरा का पूरा सॉल्व करवाएँगे। ओके, तो इसके पहले मैंने आपके लिए पार्ट वन कंप्लीट कर दिया था। I hope आप लोगों ने पार्ट वन के सोल्यूशन सभी देख भी लिए होंगे और बेहतर तरीके से एक बार रिवाइज कर लिए होंगे। तो जहाँ तक हमने कर लिया है उसके आगे के क्वेश्चंस आज हम करेंगे। चलिए, तो यहाँ से करना था हमारे पास ये क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को उठाते हैं। तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला पार्ट कह रहा है कि अगर आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला पार्ट आपके पास कह रहा है कि अगर आपके पास एक सेट है one two three four five six, okay, तो one two three four five and six ये आपके पास पहला सेट जो है वो दिया गया है। एंड जो रिलेशन डिफाइन है R is the relation defined in X to Y such that Y is equal to X plus one. ये आपको जो है यहाँ पर ये रिलेशन आपको डिफाइन किया गया है। आपको इस रिलेशन को किस फॉर्म में लिखना है, इसकी डोमेन और रेंज आपको लिखनी है। प्रांत मतलब डोमेन और रेंज। तो देखिए यदि हम रिलेशन को डिफाइन करेंगे तो क्योंकि हमारे पास सेट ए है तो सेट ए से रिलेशन सेट ए में जाएगा। तो ए मेरे पास क्या है, one two three four five six, और दूसरे ए में भी क्या होगा, one two three four five six, और y is equal to कितना दिया गया है, x plus one, मतलब जो y है वो x से एक ज़्यादा है। Then वन किससे कनेक्ट होगा, टू से, टू होगा थ्री से, थ्री होगा फोर से, फोर होगा फाइव से और फाइव होगा सिक्स से। तो सिक्स की कोई पेयरिंग नहीं बनेगी। तो यहाँ पर यदि हम बात करते हैं डोमेन, यानी कि हिंदी में जिसे हम प्रांत कहते हैं, तो प्रांत फल इस संबंध की जो प्रांत बनेगी वो क्या बनेगी हमारे पास, one two three four five only. Okay, और जो यहाँ पे जो इसका परास बनेगा वो कितना बनेगा, two three four five and six. तो ये इसका जो है ये परास हमारे पास बन जाएगा। तो ये हो गई हमारे पास प्रांत, और इसे हम परास परिसर कहते हैं। ओके, परिसर, उसी को परा, परास भी बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है फलन x square plus x plus one upon x square minus eight x plus twelve.
ठीक है, तो मैं फलन लिख लेता हूँ x square plus x plus one. F x मेरे पास दिया गया है x square plus x plus one upon x square minus eight x plus twelve. चलिए अगले पेज में ही चलते हैं, यहाँ क्यों करें, नेक्स्ट पेज में चलते हैं। तो फलन मेरे पास दिया गया है कितना, x square minus x plus twelve upon x square plus x plus one है, plus x plus one and divided by x square minus eight x plus twelve. इसके पहले हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लिया। सिक्स का जो पहला पार्ट था ये हो चुका है हमारा। नोटेशन क्यों नहीं आ रहा भाई? अब हम कर रहे हैं सिक्स का दूसरा पार्ट। तो फलन हमारे पास जो है f x equal to x square plus x plus one upon x square minus eight x plus twelve, x square minus eight x plus twelve. हमें क्या ज्ञात करना है, इसका डोमेन ज्ञात करना है। इस फलन का हमें डोमेन ज्ञात करने को बोला गया है कि बताइए इसका प्रांत क्या होगा। प्रांत मीन्स डोमेन। तो क्या कंडीशन लगेगी, किसी भी फंक्शन के डिफाइन होने के लिए, उस फंक्शन के वास्तविक फलन होने के लिए इसका जो हर है x square minus eight x plus twelve कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। सो एक्स स्क्वायर देखिए मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व तो क्या सिचुएशन बनेगी, माइनस का सिक्स एक्स माइनस का two x plus twelve equal to zero. X common लेने पर ब्रैकेट में x minus six and minus two x minus six equal to कितना, जीरो। तो x minus six x minus two equal to is not equal to zero, मतलब ये दो बिंदु हमारे पास x minus six is not equal to zero and x minus two is not equal to zero means x is not equal to six and x is not equal to two. ये दो सिचुएशन हमारे पास नहीं होनी चाहिए, एक तो x छः नहीं होना चाहिए और दो नहीं होना चाहिए। तो मेरे पास जो इसका रेंज निकल करके आएगा, सॉरी जो डोमेन निकल करके आएगा मेरे पास वो क्या होगा, R minus two comma six. Okay, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा मेरे पास, R minus two comma six. चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके, देखिए तो इसका थर्ड पार्ट जो हमें दिया गया है वो क्या है, tan thirteen pi by twelve की हमको वैल्यू, थर्टीन पाई बाई ट्वेल्व की हमको वैल्यू फाइंड करनी है। सो मैं इसे लिख सकता हूँ tan of pi plus pi by twelve, और हम जानते हैं कि ये सेकेंड क्वाड्रेंट में जा रहा है। So tan pi plus theta equals to कितना होता है टेन थीटा। सो ये हो जाएगा tan of pi by twelve. अब इसको मैं कैसे आगे सॉल्व करता हूँ देखिए, टेन पाई बाई ट्वेल्व जो हुआ करता है वो कितना हुआ करता है, पाई बाई ट्वेल्व को यदि आप बदल लें डिग्रीज में, so pi by twelve multiply by one eighty upon pi, तो पाई से कैंसिल हो जाएगा और पाई से कितने बार जाएगा ट्वेल्व, ये जाएगा अपने पास में, उम, fifteen times. So more better you can write it ten fifteen. और टेन फिफ्टीन को यदि हम सिंप्लीफाई करते हैं, tan fifteen degree equals to tan of forty five minus thirty, that is equals to tan forty five tan A minus tan B tan thirty upon one plus tan A into tan B, one plus tan forty five into tan thirty. अब ये आप कर ही लेंगे, one minus one upon root three और वन प्लस हो जाएगा टेन फोर्टी फाइव की value one upon root three. So simplify करके कितना आ जाएगा, root three minus one upon root three and divided by root three plus one upon root three. Root three से रूट थ्री कैंसिल, तो कंप्लीट आंसर कितना आया, root three minus one upon under root three plus one, that's the answer. ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल क्या पूछा गया देखिए, ये भी हो गया हमारा question number seven is done now. Question number seven के और में ये वाला क्वेश्चन आपको दिया गया था, ओके। इसमें आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। ये क्वेश्चन में आपको, आपको सिद्ध करना था। ये भी बहुत इजी क्वेश्चन था, आइए इसको सॉल्व कर देते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये भी। देखिए sine x plus y upon sine x minus y, तो इसको आप एल एच एस लेकर के यदि आप ऊपर करिएगा तो बहुत ईजिली ये सॉल्व हो जाएगा। कैसे ओपन करते हैं देखिए, साइन एक्स प्लस वाई जो न्यूमरेटर यानी अंश में है इसको लिखिए आप sine x into cos y plus cos x into sine y, और साइन एक्स माइनस वाई को आप लिखेंगे क्या, sine x into cos y minus cos x into sine y, okay. तो ये यहाँ पर अब इसको सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पे cos x into cos y का ऊपर भी डिवाइड कर दीजिए और cos x into cos y का आप नीचे भी डिवाइड कर दीजिए, ठीक। तो नेक्स्ट क्या होगा देखिए, आपने इसको डिवाइड तो कर ही दिया है। अब इसके बाद यदि आप देखेंगे cos y दोनों में आप डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिए, sine x into cos y divided by cos x into cos y plus cos x into sine y divided by cos x into cos y whole divided by sine x cos y upon cos x cos y और minus cos x into sine y divided by cos x into sine y. Cos x से cos x cancel करिए, यहाँ पे cos y से cos y, यहाँ cos y से cos y और यहाँ पर cos x से लेके cos x cancel हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या इक्वेशन बनेगी हमारे पास, sine x upon cos x जो हमारे पास आएगा टेन एक्स और sine y upon cos y tan y divided by यहाँ पे हो जाएगा टेन एक्स माइनस का tan y, और जो आपका आंसर बनेगा। तो क्लियर हो गया, इस तरीके से प्रूफ करते हैं। तो करना क्या था, एक्सपेंड करके दोनों तरफ आपको कॉस एक्स और कॉस वाई का डिवाइड कर देना था, तो आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। चलिए तो अगले सवाल की ओर चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन हो चुका है। अगला सवाल ये था हमारे पास में प्रश्न क्रमांक आठवां, ठीक है, प्रश्न क्रमांक आठवां देखते हैं क्या कह रहा है, क्या कह रहा है प्रश्न क्रमांक आठवां। यस, स्टार्ट लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि इसको a प्लस आई बी के रूप में लिखना है, तो so simple one upon five plus इसको लिख सकते हैं two i by five minus four और माइनस हो जाएगा five i by two. So ये हो जाएगा वन अपॉन फाइव माइनस का फोर और प्लस आई कॉमन ले करके हम क्या लिख सकते हैं, आई कॉमन ले करके हम लिख सकते हैं फोर प्लस, सॉरी फोर नहीं आएगा यहाँ पे, हो जाएगा टू अपॉन फाइव और माइनस फाइव बाई टू, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए। <clears throat> देखिए five one minus five four ज़ा twenty upon five plus I two upon five, देखिए एलसीएम यहाँ पे आएगा कितना टेन और टू टू ज़ा फोर माइनस का कितना ट्वेंटी फाइव। सो आंसर यहाँ पर कितना हो जाएगा इसका one minus twenty that is equals to minus nineteen by five plus iota four minus twenty five that is equals to minus twenty one by ten. Clear. तो यहाँ पर जो है आंसर इतना आ जाएगा माइनस नाइनटीन बाई फाइव और माइनस ट्वेंटी वन आयोटा अपॉन कितना टेन। तो क्वेश्चन ने ए प्लस आई बी के रूप में यहाँ पर बोला है, तो ए की जगह माइनस नाइनटीन अपॉन फाइव, बीच में प्लस लगाना मत भूलिए, और आई लगा करके minus twenty one by ten. तो ए और बी आपको यहाँ पर क्लियर दिख रहे हैं, तो ए और बी के लिए ध्यान रखिए इन चिन्हों का। चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है। यस, ये हो गया इसका पहला पार्ट डन। इसका दूसरा क्वेश्चन का पार्ट देखिए, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है one plus I upon one minus I whole to the power m equals to one. चलिए देखिए one plus I upon one minus I whole to the power one. Short trick यदि मैं आपको बता दूँ कि one plus I upon one minus I कहीं भी लिखा हो तो आप इसे आई लिख दीजिए। ओके, डायरेक्टली कितना होता है आई, और कहीं भी one minus I upon one plus I है तो इसको क्या लिखिए माइनस आई। हम्म, ये एक शॉर्ट ट्रिक का काम करती बहुत बढ़िया। अगर कहीं भी one plus I upon one minus I है तो ऊपर प्लस आई जो ऊपर रहता वो आता है। अब चलिए यहाँ पर क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। ये क्या दिया है one plus I upon one minus I whole to the power m equals to one. तो इसको सिंप्लीफाई करता हूँ।
One plus i upon one minus i into one plus i का ऊपर ये वन प्लस आई का नीचे ये कर दिया कि whole power m equals to one. देखो ऊपर बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर वन, बी का square two i, sorry two a b two i हो गया, और आई का स्क्वायर कितना हो गया माइनस वन, और नीचे वन और प्लस आई माइनस आई का स्क्वायर यानी कि प्लस वन। तो ये वन से वन कैंसिल हो गया, ऊपर भी कितना हो गया टू आई और नीचे कितना हो गया टू, टू से टू कैंसिल, पावर कितनी लगी है एम इक्वल्स टू कितना वन, यहाँ पर हो गया आई की power m equals to one. Question क्या था, न्यूनतम मान बताइए। ओके, तो आई का एम का न्यूनतम मान, तो एक तो <clears throat> यहाँ पे अगर ये कहता न्यूनतम धनात्मक मान, अगर न्यूनतम धनात्मक मान बोलता तो मैं m की वैल्यू वन डाल देता, क्योंकि पॉजिटिव सॉरी फोर डाल देता, तो पॉजिटिव वैल्यू में m की पावर फोर होने पर कितना हो जाएगा वैल्यू वन। बट यहाँ पर ऐसा कुछ कहा नहीं है धनात्मक ऋणात्मक, तो मैं न्यूनतम के लिए क्या डालूँगा जीरो। ओके, न्यूनतम के लिए जीरो डालूँगा तो i to the power zero equal to one. So I believe इस सिचुएशन में यहाँ पर m का मान जो होना चाहिए जीरो होना चाहिए। बट आप डिबेट कर सकते हैं कि सर जीरो से छोटा तो माइनस फोर है, तो i की पावर माइनस फोर देखूँ तो भी यहाँ पे जो है वन अपॉन आयोटा की power four one upon one हो जाएगा। मतलब देखा जाए तो ये क्वेश्चन ड्राफ्ट करने वाले की थोड़ी सी मिस्टेक है। यहाँ पे न्यूनतम मान जो है यहाँ पे एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि भाई न्यूनतम धनात्मक मान चाहिए, न्यूनतम ऋणात्मक मान चाहिए, न्यूनतम किस फॉर्म में आपको चाहिए, तो यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया गया है। चलिए तो फिलहाल अपन इसको जीरो मान करके चलेंगे इस क्वेश्चन को। चलिए अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या है। अगला सवाल कह रहा हल कीजिए इस आसामिका को। आपके सामने एक आसामिका दी गई है क्वेश्चन नंबर नाइन में, three x plus eight greater than two, जहां पर एक्स एक पूर्णांक है और आपको इस आसामिका को हल करना है। तो आइए दोस्तों इस आसामिका को हम लोग हल करते हैं। <clears throat> यस, एक सेकेंड रुकिए थोड़ा सा। यस, not is fine. तो ये क्वेश्चन हम यहाँ पर ले आए हैं अपनी मेन स्क्रीन पर, अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए three x plus eight greater than two, तो भाई three x greater than two minus eight हो जाएगा, मतलब थ्री एक्स ग्रेटर देन कितना हो जाएगा minus six, x greater than minus six upon three, मतलब x greater than minus two, x का वैल्यू माइनस टू से बड़ी। अब कह रहा पूर्णांक है, तो पूर्णांक में आप यहाँ पे कोई इंटरवल नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि इंटरवल जो होता है, अंतराल जो होते हैं वो रियल नंबर्स के लिए होते हैं, वास्तविक संख्याओं के लिए। तो पूर्णांक के लिए आपके पास हल निकलेगा तो x बराबर कुछ इस तरीके से लिखे, माइनस टू से बड़ा पूर्णांक माइनस वन, फिर जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, इस तरीके से ये हल निकलते जाएंगे। ठीक है, तो ये हुआ आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी आसामिकाओं पर बेस्ड क्वेश्चन है, करते हैं सॉल्व।
क्या कह रहा है सवाल? कक्षा 11 के प्रथम व द्वितीय सत्र की परीक्षाओं में से एक छात्र के बासठ और 48 अंक है, वह न्यूनतम अंक ज्ञात कीजिए जिसे वार्षिक परीक्षा में पाकर वह 60 अंक न्यूनतम प्राप्त कर ले। तो देखिए, पहली परीक्षा में बासठ पाया है, दूसरे में 48 पाया है, तीसरे का पता नहीं तो x प्राप्त कर ले, और तीनों का औसत जो है न्यूनतम अंक जो है 60 का, मतलब तीनों का औसत जो है 60 से ज़्यादा निकला है। तो बासठ और अड़तालीस, आठ और दो दस, और छः और चार दस और एक ग्यारह, एक सौ, ये हो गया प्लस एक्स ग्रेटर देन कितना हो गया 180। तो x का मान जो होगा 180 माइनस एक सौ दस, तो x should be greater than और इक्वल टू कितना हो गया 70। मतलब उसे न्यूनतम कितने अंक प्राप्त करने होंगे अगर वह चाहता है कि उसका औसत जो है 60 से अधिक हो, तो न्यूनतम अंक की संख्या उसके लिए कितनी होनी चाहिए, 70 अंक, उसे न्यूनतम 70 अंक प्राप्त करने होंगे। चलिए, तो ये भी बहुत आसान सा सवाल आया क्लास ग्यारहवीं के लिए। अगला सवाल करते हैं क्वेश्चन नंबर 10, एन का मान ज्ञात करने वाला क्वेश्चन है। <coughs> देखिए क्वेश्चन कह रहा है एन का मान ज्ञात कीजिए यदि N P five equals to forty two into N P three, ये कह रहा है। तो मैं क्या करूँगा इसके लिए, मैं इसको इस तरीके से सॉल्व करूँगा, factorial n upon factorial n minus five equal to forty two times of factorial n upon factorial n minus three. एक धमकी भी दी गई यहाँ पर एन ग्रेटर देन फोर, मतलब कंडीशन दी गई है एन ग्रेटर देन फोर। तो एन से एन क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब मैं यहाँ पे ले आऊँगा किसको, n minus three upon factorial n minus five equal to कितना, forty two. N minus three factorial को मैं ब्रेक करता हूँ, n minus three, n minus four और फैक्टोरियल एन माइनस फाइव, और नीचे बैठा है क्या, factorial n minus five equal to forty two. ठीक है, एन माइनस फाइव से n minus five cancel, n minus three into n minus four equal to कितना, फोर्टी टू। अब इसके बाद आप यहाँ पे वर्ग समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसको सॉल्व कर लीजिए। और यदि मेरे लॉजिक से बात करिए तो ध्यान से देखिए क्या चाहिए अपन को, बयालीस चाहिए। बयालीस होता कितना, सात गुणे छः, तो दस में से सात को अपन लिखना है something minus three, okay, something minus three, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, दस माइनस तीन, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, दस माइनस चार। तो तुलना कीजिए, दस माइनस तीन सात होता है और दस माइनस चार कितना होता है, छः होता है। तो एन की जगह कौन सूट कर रहा है, दस सूट कर रहा है, और इसका मान फोर से बड़ा भी है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना हुआ, एन इक्वल टू टेन। ये मैंने शॉर्ट ट्रिक बताई है आपको। एग्जाम में क्या करना पड़ेगा, इसको पूरा हल करना पड़ेगा। ये हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस तीन और चार का मतलब माइनस का सात एन और प्लस का बारह बराबर कितना, फोर्टी टू। अब इसको हल कर लीजिए तो आपके पास एन का मान दस आएगा और एक मान एन का कुछ छोटा भी आएगा तो उसको हटा दीजिएगा, क्योंकि एन का मान क्या चाहिए, चार से बड़ा। ठीक है, क्लियर है।
Next question की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉम्पिटिटिव लेवल का क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। कह रहा है कि किसी वृत्त पर 21 बिंदु हैं, किसी वृत्त पर 21 बिंदु हैं, बिंदुओं से होकर के जाने वाली कितनी जीवाएँ जाएँगी। तो देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि दो बिंदुओं से होकर के कितनी जीवाएँ जाती हैं, एक जीवा। ओके, तो हमको 21 बिंदुओं में से दो दो के जोड़े निकालने पड़ेंगे। ओके, इसके अंदर 21 बिंदु हैं और 21 बिंदु से दो दो के जोड़े निकालने पड़ेंगे और जितने जोड़े बनेंगे उतनी जीवाएँ होंगी। ओके, तो बनने वाले जोड़ों की संख्या कितनी होगी, 21 में से दो दो के जोड़े 21 सी टू। हल कर दीजिए। फैक्टोरियल 21 सी टू का मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया था, ऊपर से दो कदम पीछे, नीचे से भी दो कदम पीछे, 21 गुणे 20 और नीचे दो गुणे एक, तो दो से काट दीजिए इसको, देखिए कितने बार कटेगा, 10 बार। तो आंसर टोटल कितनी जीवाएँ बनेंगी, 210 जीवाएँ। ओके, कंसेप्ट क्या लग गया, 21 सी टू का कंसेप्ट लग गया यहाँ पे। सो सिंपल क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दो प्रसार वाले क्वेश्चंस यहाँ पर आपको दिए गए हैं। एक पहला दिया गया है 96 की पावर 3 का मान ज्ञात कीजिए, 96 की पावर 3। चलिए तो मान ज्ञात कर लेते हैं 96 की पावर 3 का। तो 96 की पावर 3 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 96 की पावर 3 को मैं लिख सकता हूँ 100 माइनस फोर, मतलब 100 प्लस माइनस फोर की होल पावर 3। अब इसमें मेरे को बाइनोमियल थ्योरम के कंसेप्ट लगाने पड़ेंगे, तो मैं कैसे कंसेप्ट लगाऊँगा, देखिए three C zero, three C zero, hundred की पावर थ्री और माइनस फोर की power zero plus three C one, hundred की पावर थ्री माइनस वन मतलब कि टू और माइनस फोर की power one plus three C two, hundred की पावर वन और माइनस फोर की पावर तीन में से दो गए, ये कितना हो जाएगा, एक मिनट, यहाँ पे वन आया, यहाँ पे टू आ जाएगा, और फिर last three C three hundred की पावर जीरो और फोर माइनस फोर की पावर थ्री। चलिए ध्यान से देखिए, ये पहला टर्म है पॉजिटिव रहेगा, ये नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि माइनस फोर है, मतलब थ्री सी जीरो कितना होता है वन इंटू एक दो तीन चार पाँच छः इंटू वन, ये माइनस आ जाएगा। थ्री सी वन कितना होता है थ्री गुणे एक दो तीन चार और चार का हो जाएगा चार, माइनस चार ने माइनस अपना दे दिया, प्लस थ्री सी टू भी कितना होता है थ्री ही होता है, ये हो जाएगा वन टू, और इसके बाद माइनस चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह, थ्री सी थ्री कितना होता है वन इंटू ये भी वन और फोर की पावर थ्री, तो यहाँ पे माइनस आएगा क्योंकि माइनस फोर है, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर। चलिए तो एक दो तीन चार पाँच छः माइनस तीन चौके बारह, एक दो तीन चार, फिर तीन गुणे सोलह हो जाएगा अड़तालीस प्लस अड़तालीस सौ, ओके, और माइनस एक गुणे एक कितना हो गया सिक्सटी फोर, ठीक है। तो अब आपके पास देखिए दो टर्म धनात्मक हैं और दो टर्म आपके पास ऋणात्मक है, तो एक one two three four five six ये आपके पास में है।
ओके, देन इसके बाद आपको किस प्लस कितना करना है, 4800 प्लस करना है। ये तो प्लस वाली पार्टी हो गई, और माइनस वाली पार्टी में इन दोनों को माइनस कॉमन लेके ऐड कर दो, तो 1 2 3 4 और प्लस का कितना 64, जो आ जाएगा दोनों को माइनस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन भी बाइनोमियल थ्योरम का ही क्वेश्चन आया है, ये पहला पार्ट हो गया। अगला है वन माइनस टू एक्स की पावर फाइव का प्रसार कीजिए। हम्म, क्वेश्चन क्या है, वन माइनस टू एक्स की पावर फाइव, तो वन माइनस टू एक्स की पावर फाइव का प्रसार करने जा रहे हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, वन माइनस टू एक्स की पावर फाइव। तो चलिए कैसे शुरू होगा, देखिए फाइव सी ज़ीरो, वन की पावर कुछ भी करते रहो फर्क नहीं पड़ेगा, हालांकि पावर फाइव आएगी, और माइनस टू एक्स की पावर कितनी ज़ीरो, फिर हो जाएगा कितना फाइव सी वन, वन की पावर से कोई फ़र्क नहीं है, माइनस टू एक्स की पावर वन, फिर five C two minus two x की पावर टू, फिर five C three minus two x की power three plus five C four minus two x की पावर फोर और five C five minus two x की पावर फाइव। यहाँ तक ही एक्सप्रेशन चलेगी। फाइव सी ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, तो वन से स्टार्टिंग होगी। अब माइनस अगला टर्म आ जाएगा, फाइव सी वन कितना होता है फाइव, ओके, और इंटू कितना टू एक्स हो जाएगा। फिर फाइव सी टू प्लस में है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पाँच से दो कदम पीछे, तो पाँच गुणे चार और नीचे दो गुणे एक, और दो का स्क्वायर भी कितना चार, और एक्स का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर होगा ही। फिर पाँच सी थ्री, देखिए टर्म आएगा निगेटिव क्योंकि माइनस का है, पाँच सी थ्री, पाँच से तीन कदम पीछे, पाँच गुणे चार गुणे तीन और नीचे तीन गुणे दो गुणे एक और दो की पावर तीन यानी कि आठ और एक्स का क्यूब, ठीक है ना। फाइव सी फोर कितना होता है, फाइव सी फोर फाइव ही होता है, प्लस और दो की पावर चार कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा, एक्स की पावर फोर, और फाइव सी फाइव वन होता है और माइनस बत्तीस एक्स की पावर पाँच आ जाएगा क्योंकि दो की पावर पाँच बत्तीस होता है। तो देखिए आंसर कितना आना चाहिए, वन माइनस पाँच दूने टेन एक्स, दो से कट जाएगा ये बार, पाँच दूने दस, दस चौके चालीस, ठीक है एकदम सही। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच से दो दस और दस गुणे चार चालीस प्लस चालीस का एक्स का स्क्वायर, इधर काटा कोटी करिए, तीन से तीन कैंसिल, ओके दो से कितना कैंसिल चार, चलिए तो पाँच चौके बीस और बीस चौके अस्सी और माइनस का अस्सी एक्स क्यूब प्लस सोलह पंचे अस्सी एक्स स्क्वायर और माइनस बत्तीस एक्स की पावर पाँच। तो ये है इसका आंसर, इसका सोल्यूशन इस तरीके से आएगा। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, परवलय वाई स्क्वायर बराबर बारह एक्स के नाभि के निर्देशांक और नियता के निर्देशांक आपको ज्ञात करने हैं।
चलिए तो सॉल्व करते हैं। परवलय y square equal to twelve x के नाभि और नियता के निर्देशांक। तो आपके पास परवलय y square equal to twelve x लिखा हुआ है, इसकी स्टैंडर्ड समीकरण y बराबर फोर ए एक्स के साथ तुलना कर दीजिए। तो फोर ए बराबर कितना हो गया ट्वेल्व, तो ए बराबर कितना हो गया ट्वेल्व अपॉन फोर, जिसको लिख सकते हैं हम कितना थ्री। ओके, तो नाभि के निर्देशांक कितने होते हैं इस प्रकार के समीकरण में? नाभि के निर्देशांक होते हैं ए कॉमा जीरो। तो यहाँ पर नाभि के निर्देशांक कितने हो जाएंगे थ्री कॉमा जीरो। और नियता का समीकरण भी कह रहा है, तो जितना आगे नाभि होती उतना पीछे क्या होती है नियता। तो नियता का समीकरण बराबर होता है x बराबर माइनस ए, तो यहाँ पे आएगा x बराबर माइनस थ्री यानी x प्लस थ्री बराबर जीरो। ये किसका समीकरण हो गया? ये ये नियता का समीकरण हो गया। ओके, तो ये नियता का समीकरण बनेगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चलिए अगला सवाल दिया गया है दीर्घवृत्त x square upon twenty five plus y square upon nine equal to वृत्त के दीर्घ अक्ष के अक्षों की लंबाई, दीर्घ अक्ष लघु अक्ष की लंबाई तथा उत्केंद्रता ज्ञात कीजिए। तो देखिए x square upon twenty five को लिख सकता हूँ पाँच का square plus y square upon नौ को लिख सकता हूँ थ्री का स्क्वायर इक्वल टू वन। दीर्घ अक्ष की लंबाई देखिए क्या है, यहाँ पे पाँच बड़ा है, पाँच इसका क्या है अर्ध दीर्घ अक्ष है, तो ये पाँच हो गया। ओके, तो a square greater than b square है, तो दीर्घ अक्ष यहाँ पे कितनी हो जाएगी टू ए, मतलब दो गुणे पाँच, मतलब दीर्घ अक्ष की लंबाई दस। ये बन गई आपकी दीर्घ अक्ष की लंबाई। ओके, अब इसके बाद लघु अक्ष की लंबाई कितनी होगी टू बी, तो two into three equal to कितना हो गया सिक्स। उत्केंद्रता के लिए समीकरण क्या होता है, बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर ब्रैकेट में वन माइनस ई स्क्वायर, ये होता है b square equal to a square. तो बी स्क्वायर कितना आ जाएगा अपने यहाँ पे देखिए, बी स्क्वायर इक्वल टू है तीन का स्क्वायर यानी कि नौ बराबर ए स्क्वायर कितना है पच्चीस और ब्रैकेट में वन माइनस ई स्क्वायर, तो नौ बटे पच्चीस equal to one minus e square, तो e square equal to one minus नौ बटे पच्चीस यानी कितना आ जाएगा सोलह बटे पच्चीस, तो ई बराबर हो जाएगा चार बटे पाँच, क्योंकि रूट ले लेंगे स्क्वायर से, तो ई आंसर इक्वल टू कितना आ गया चार बटे पाँच। जो इसकी उत्केंद्रता आई है वो आई है चार बटे पाँच। ठीक है, <clears throat> थोड़ा सा वेट कीजिए, नॉट रिस्पॉन्डिंग बता रहा है, एक सेकेंड। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। चलिए ये भी हो चुका है। अब कह रहा है कि दिखाइए कि बिंदु ये जो हैं समरेख हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन करते हैं कि दिखाना है हमें कि ये बिंदु जो हैं समरेखीय हैं।
ओके, तो देखिए समरेखी दिखाने के दो तरीके हैं, एक आप त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो भी कर सकते हैं और दूसरा आप जो है ऐसा भी कर सकते हैं जैसा मैं दिखा रहा हूं आपको। यदि मान लीजिए आपके पास तीन बिंदु हैं ए, बी और सी, अगर ये तीन बिंदु समरेखीय होंगे तो ए बी की लंबाई और बी सी की लंबाई जो होगी वो ए सी की लंबाई के बराबर होगी, तभी ये समरेखीय होंगे। दूसरी चीज़ ये होगी कि इनसे बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा वो कितना होगा, जीरो। तो चलिए ये त्रिभुज मान लेता हूँ, पहला बिंदु कितना है माइनस दो कॉमा तीन कॉमा पाँच, ठीक है ना। बट ध्यान से देखिए ये बिंदु थ्री डी में है और अपने पास जो फॉर्मूला होता है वो किसका होता है, टू डी का होता है। ओके, हमारे पास जो फॉर्मूला हुआ करता है वो टू डी का है, त्रिभुज वाला फॉर्मूला। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर ये समरेखीय हैं तो हमको बेटर रहेगा कि हम इस मेथड से कर लें जो मेथड मैंने आपको सिखाई, क्योंकि त्रिभुज का फॉर्मूला हमारे पास एलेवेंथ क्लास में वेक्टर के फॉर्म में उपलब्ध है। नॉर्मल थ्री डी कार्टेशियन ज्योमेट्री वाला फॉर्मूला अभी हम लोग को सिखाया नहीं गया गया है, तो हम लोग इसको नॉर्मल मेथड से करते हैं जो सीधे ए बी है। तो चलिए सबसे पहले मैं ए बी निकालता हूँ। ए बी की लंबाई बराबर हो जाएगा under root mine one minus minus two, यानी कितना हो गया वन प्लस टू का स्क्वायर, लिख देता हूँ, प्लस टू माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री माइनस फाइव का स्क्वायर। चलिए देखिए कितना आएगा, वन प्लस टू का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, ये हो जाएगा एक और तीन में से पाँच गए दो, चौदह, तो नौ एक दस, दस और चार कितना चौदह इकाई, ये हो गया। पहली जो लंबाई आई है ए बी की वो है चौदह इकाई। दूसरी बी सी की इकाई निकालता हूँ, देखिए तो बी सी की इकाई निकाल लेता हूँ मैं, तो कितना आ जाएगा अंडर रूट सात माइनस एक का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस दो का स्क्वायर मतलब माइनस दो का स्क्वायर और माइनस एक माइनस माइनस तीन मतलब माइनस चार का स्क्वायर, ठीक है ना। तो सात का स्क्वायर कितना होता है, सात में से एक गए छः का स्क्वायर हो गया छत्तीस प्लस चार और प्लस कितना सोलह। चलिए छत्तीस और चार और सोलह, छत्तीस और सोलह चार कितना हो जाएगा बीस, जो कि हो जाएगा अंडर रूट छप्पन, और अंडर रूट छप्पन कितना होता है चौदह गुणे चार, तो चार का रूट दो बाहर हो जाएगा तो ये हो जाएगा दो रूट चौदह। बहुत बढ़िया। अब चलिए ए सी निकालते हैं। ए सी की लंबाई बराबर अंडर रूट सात माइनस माइनस दो मतलब नौ का स्क्वायर और प्लस जीरो माइनस तीन मतलब कि तीन का स्क्वायर और माइनस एक माइनस पाँच मतलब माइनस छः का स्क्वायर। चलो जी सॉल्व करो, नौ का स्क्वायर इक्यासी प्लस नौ और प्लस कितना छत्तीस, इक्यासी और नौ नब्बे हो गया, नब्बे और छत्तीस क्या हो गया अंडर रूट एक सौ छब्बीस। हम जानते हैं एक सौ छब्बीस रूट कितना होता है चौदह अट्ठे एक सौ छब्बीस, ठीक, चौदह नौ नौ, फोर्टी नाइन जा, तो नाइन का रूट कितना आ जाएगा? थ्री, तो थ्री रूट चौदह बिल्कुल सही है, थ्री रूट चौदह। अब ध्यान से देखिए कि इन दोनों का जो योग है वो तीसरे के बराबर है। साफ साफ दिख रहा है कि रूट चौदह प्लस दो रूट चौदह बराबर तीन रूट चौदह। और रूट चौदह क्या है भाई साहब? ए बी की लंबाई। रूट दो रूट चौदह किसकी लंबाई है? बी सी की। और ये किसकी है? ए सी की। अतः यह तीनों बिंदु क्या हैं? संरेख हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भैया संरेखी हो जाएँगे। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट पर डील करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या आ गया अगला क्वेश्चन। हम्म, ऐसे बिंदुओं का समुच्चय समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने से समदूरस्थ हैं। तो ये जो क्वेश्चन है हमारे पास में, तो ये जो क्वेश्चन हमारे पास में है, क्या सीन है इस क्वेश्चन का? अपन को कह रहा है कि उस बिंदु समुच्चय का समीकरण बताइए, मतलब हमको कुल मिला के बिंदु पद बताना है उस बिंदु का। अब क्वेश्चन में दोनों कोऑर्डिनेट थ्री डी में है, मतलब अपना जो अननोन बिंदु होगा वो भी किसमें होगा? थ्री डी में होगा। एक्स वाई जेड जो कि दोनों से समदूरस्थ है, यानी पी वन टू थ्री और दूसरा बिंदु क्यू क्या है? थ्री टू माइनस वन से समदूरस्थ है, ठीक है ना, इनसे ये समदूरस्थ है। तो क्या कंडीशन बन जाएगी? इसका नाम ए ले लो, इस, इसका नाम बी ले लो। चलो, तो P A equal to P B, तो पी ए का square equal to P B का स्क्वायर। स्क्वायर इसलिए कर दीजिए क्योंकि फॉर्मूले में रूट आएगा, रूट से वो स्क्वायर, स्क्वायर करने से वो रूट हट जाता है ना। तो चलिए डायरेक्टली क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x माइनस वन का square plus y minus two का square plus z minus three का square equals to x minus three का स्क्वायर प्लस वाई माइनस टू का square plus z minus one का स्क्वायर। एक चीज़ तो ये हो गई। तो इसको सॉल्व देखो, ये सो ये पूरा कैंसिल हो गया। अब इसको हल करो तो x square minus two x plus one plus z square minus six z plus nine equal to x square minus six x plus nine plus z square minus two z plus कितना one. X square Z square से x square z square cancel, minus का टू एक्स है उधर से आ गया प्लस का सिक्स एक्स, माइनस का सिक्स जेड है उधर से आ गया प्लस का टू जेड, नौ और एक दस, नौ और एक दस से दस कैंसिल, इधर बचा जीरो। आंसर कितना आ गया, फोर का एक्स माइनस फोर का z equal to zero. Four common ले लीजिए तो आंसर कितना आ गया, x minus z equal to zero. यही है बिंदु का बिंदु पथ जो आप पूछ रहे हैं, यही होगा हमारा बिंदु पथ। क्लियर?
तो देखिए कंटिन्यू करेंगे आगे। देखिए अगला क्वेश्चन आया है क्वेश्चन नंबर 14, लिमिट का क्वेश्चन, मतलब इससे इजी क्वेश्चन क्या होगा भाई। क्वेश्चन नंबर 14 से limit x tends to 0 sine four x upon sine two x. Question number 14 है limit x tends to 0 sine four x upon sine two x. तो साइन फोर एक्स में भी क्या कीजिए, फोर एक्स का डिवाइड करिए और फोर एक्स का ऊपर मल्टीप्लाई करिए, और यहाँ पे साइन टू एक्स है तो टू एक्स का डिवाइड करिए और टू एक्स का ऊपर मल्टीप्लाई करिए। स्टैंडर्ड लिमिट की वजह से ये और ये कितने हो जाएँगे, वन वन हो जाएँगे, तो ये भी वन वन, ये भी वन वन, और ऊपर कितना बचा फोर एक्स अपॉन में टू एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना आ गया four upon two, it means two upon one is the answer. तो इसका आंसर आएगा 2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए x की power minus three five plus three x का x के सापेक्ष अवकलन ज्ञात करना है। मतलब सिंपल सिंपल अपन को डिफरेंशिएशन करना और कुछ भी नहीं। तो आइए करते हैं इसका डिफरेंशिएशन, मतलब कि अवकलन। तो यहाँ पे आपके पास फंक्शन है x की power minus three five plus three x. तो दो रास्ते हैं, अलग अलग अवकलन करने से अच्छा है कि हम सीधे मल्टीप्लाई कर दें। तो ये हो जाएगा फाइव एक्स की पावर माइनस थ्री और plus three into x into x की पावर माइनस थ्री। तो ये कितना हो जाएगा फाइव एक्स की पावर माइनस थ्री। यहाँ देखिए पावर वन है तो आधार समान हो तो घातें जुड़ जाती हैं, तो ये कितना आ जाएगा अपने पास फाइव एक्स की पावर माइनस थ्री, सॉरी, और ये हो जाएगा थ्री एक्स की पावर माइनस टू। चलिए अब इसका अवकलन कर लेंगे। ये हमारा फलन है जो आपके सामने दिखाई दे रहा है, ये हमारे पास फलन है, इसका नाम y ले लीजिए आप। ओके, एक सेकेंड, यस, तो ये आपके पास में कितना बचा था माइनस टू। ये आपके पास फलन है, इसका नाम y लीजिए। तो नाउ अब आपको डिफरेंशिएट करना है, तो d by d x equal to d by d x of five x की power minus three plus d by d x of three x की पावर माइनस टू। तो यहाँ पे आप जो है फाइव बाहर ले लीजिए, केवल बचेगा d by d x of x की पावर माइनस थ्री और d by d x of x की पावर थ्री बाहर ले लीजिए, इसका भी एक्स की पावर माइनस टू। तो फाइव, हाँ देखिए आंसर एन एक्स की पावर एन माइनस वन और प्लस थ्री है तो एन है माइनस टू एक्स की पावर एन माइनस वन। तो पाँच गुणित माइनस तीन कितना हो गया माइनस पंद्रह एक्स की पावर माइनस फोर और माइनस का छः एक्स की power minus three. More beautifully आप लिख सकते हैं माइनस फिफ्टीन अपॉन एक्स की पावर फोर और माइनस सिक्स अपॉन एक्स की पावर थ्री, यही बनेगा इसका आंसर। नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, आगे बढ़ेंगे।
चलिए ये भी हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन लिमिट का आया है। ये क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लगा, थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना था बच्चों को, थोड़ा सा मेहनत भी करी कुछ बच्चों ने, तो अगर वो चाहते तो इसको और हल्के से अच्छे से कर सकते थे। चलो भाई देख लेते हैं क्या क्वेश्चन है। हम्म, ये क्वेश्चन आपके सामने दिया गया, limit x tends to zero x plus one minus one upon x. तो भाई सबसे पहले लिमिट को जीरो को पुट करके देखो कि क्या क्वेश्चन के हाल हो रहे हैं, फिर आगे बात करेंगे। तो देखिए लिमिट की वैल्यू जीरो पुट करो तो जीरो प्लस वन वन हो जाएगा, one minus one upon zero मतलब कौन सी फॉर्मेट बन रही है, जीरो अपॉन जीरो। अब क्या करिए, देखिए आपके पास x प्लस वन है तो let x plus one equal to y. X plus one आपने क्या मान लिया, y, तो x इक्वल टू कितना हो गया, y माइनस वन। अब आप एक चीज़ को महसूस करिए कि जिस समय x को आप जीरो कर दोगे तो y कितना हो जाएगा, वन। मतलब एक बात यहाँ से क्लियर हो रही है कि अगर आप x की वैल्यू जीरो डाल दो, ये देखो जीरो डाल दो x की वैल्यू, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो लिखोगे if x is tending to zero then y is tending to one. तो क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, y के लिए क्वेश्चन को लिखिए limit y tending to one, x plus one की जगह आपने क्या माना y, तो y की power five minus one upon नीचे क्या है x, और x की वैल्यू अपन ने कितनी निकाली y माइनस वन। तो limit y tends to one, y की power five minus one upon y minus one. अब आपको याद होगा इसको मैं पावर फाइव ले सकता हूँ। अब इसके बाद एक स्टैंडर्ड फार्मूला मैंने आपको पढ़ाया है, limit x tends to a, x की पावर एन माइनस ए की power n upon x minus a equal to n a की पावर एन माइनस वन। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा फाइव इंटू वन की power five minus one, that is equal to five into one. तो इसका आंसर कितना आना था फाइव, जो कि आया भी है, करेक्ट आंसर इज फाइव। <clears throat> चलिए ये हो गया पार्ट। दूसरा पार्ट देखिए, आपको ये पूछा गया है कि x इक्वल टू वन पर इसके अवकलज का मान क्या होगा। तो x इक्वल टू वन पर एफ एक्स इक्वल्स टू इतने का अवकलज पूछा गया है, ठीक है ना। तो आपके पास एफ एक्स इक्वल टू कितना, एफ एक्स है one plus x plus x square plus ये प्लस एक्स की पावर पचास है। और आप सबसे पहले अवकलज निकालना तो एफ डैश एक्स निकाल लो, तो वन का कितना होता है जीरो, एक्स का कितना होता है वन, टू एक्स का एक्स, एक्स स्क्वायर का कितना टू एक्स, फिर कितना हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, और लास्ट में इसका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा फिफ्टी एक्स की पावर फोर्टी नाइन। अब क्या कह रहा है एक्स इक्वल टू वन पर, मतलब अवकलज में एक्स की जगह वन डाल दो, तो क्या है वन है, ये टू है, dot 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 कहाँ तक फिफ्टी तक। तो ये क्या है नेचुरल नंबर का योग है, प्राकृत संख्याओं का योग है। तो कौन सा फॉर्मूला लगता है n into n plus one by two. तो एन मतलब कुल संख्या पचास, पचास प्लस एक बटे कितना दो, दो से कितने बार कट गया पच्चीस, तो आंसर आएगा पच्चीस गुणे इक्यावन। तो चलो हल कर देता हूँ, पच्चीस एकम पच्चीस की पाँच, कैरी आ गई दो, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और दो कितना बारह सौ पचहत्तर, तो इसका आंसर आएगा बारह सौ पचहत्तर।
तो ये भी हल हो गया, ठीक है, सेकेंड पार्ट ये भी हो गया। अब इसके बाद आपको क्या बनाने थे, ये वेन आरेख बनाने थे। देखो भाई ये क्वेश्चन तो मतलब कितने हद इजी क्वेश्चन आए हुए हैं, ये वाला पार्ट तो बड़े आराम से हो जाएगा एक ही पेज में आई थिंक। चलिए देखिए, पहला इसमें क्वेश्चन बोला गया है ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। तो एक यहाँ पर आपने यूनिवर्सल सेट बनाया, ये ए है, ये बी है, इसके अंदर सब कुछ क्या है, इसके अंदर ए यूनियन बी है। तो क्या कह रहा है, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट मतलब not A union B, not of A union B. तो ए यूनियन बी ना हो तो ना होने की सिचुएशन ये पूरी की पूरी होंगी, ये होंगी ना होने की सिचुएशन। अगला देखिए, अगला है ए इंटरसेक्शन बी का डैश, मतलब ए इंटरसेक्शन बी का ना होना। ओके, तो ये बनाया आपने, ये पहला था। और ये देखिए, ये ए है, ये बी है, और इतना पार्ट है बीच का ए इंटरसेक्शन बी। तो ए इंटरसेक्शन बी का ना होना, तो क्या क्या हो सकता है, ये देखिए जी, सब कुछ हो सकता है, केवल ए इंटरसेक्शन बी नहीं होगा। तो दूसरा पार्ट ये था। अब इसके बाद इसको रोस्टर फॉर्म में बनाना था बी को, कह रहा एक्स प्राकृत संख्या छः से कम, तो क्या बनेगा one two three four five, ये बन गई प्राकृत संख्या छः से कम, बन गया रोस्टर फॉर्म में। अगला कह रहा है one four nine up to up to hundred को समुच्चय निर्माण रूप में लिखिए। समुच्चय निर्माण यानी कि सेट बिल्डर फॉर्म में, तो b is equal to क्या लिखेंगे, अच्छा सेट का नाम ए है, तो a is equal to क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर, जहां पे x belongs to natural number, x belongs to natural number, ठीक है ना, a equal to X square जहां पे x belongs to natural number है, और x का मान शुरुआत कहाँ से हो रहा है, वन से लेके कहाँ तक खत्म हो रहा है, टेन तक। ये लाइन लिखना बहुत ज़रूरी है, अगर आप ये लाइन नहीं लिखे होंगे तो आपके नंबर कट जाएंगे। चलिए ये भी हो गया। अगले स, ये डन डन, ठीक है ना। अगला सवाल देखिए क्या है, अगला सवाल आपको दिया गया है समानांतर श्रेणी का, सरल सवाल एकदम, क्वेश्चन नंबर सत्रह। हम्म, हम्म, हम्म। क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक व्यक्ति की प्रथम वर्ष में आय एक दो तीन चार पाँच तीन लाख रुपए है। ओके, तो ए बराबर कितना, तीन और एक दो तीन चार पाँच, तीन जीरो पाँच जीरो हो गए, तीन लाख रुपए। उसकी आय में द, हर साल दस हज़ार रुपये की वृद्धि होती है, तो कितने हो गए दस साल, एक दो तीन चार, दस हज़ार रुपये की वृद्धि हो गई, और यह उन्नीस वर्ष तक बढ़ती है, तो उसके द्वारा बीस वर्षों में प्राप्त आय ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। उन्नीस वर्षों में बढ़ती है, उसके द्वारा बीस वर्षों में प्राप्त आय ज्ञात कीजिए। देखिए बीस वर्षों में लिखा है, बीस वर्षों में मतलब टोटल आय प्राप्त करना उसके पास कितनी हो गई है, मतलब आपको निकालना है योग। अगर ये कहता बीसवें वर्ष की आय कितनी होगी तो आप उसका पद निकालते, बट बीस वर्षों में बोल रहा है, मतलब पहले साल की आय है ना। तो इस तरीके से आपको 19 वर्ष तक बढ़ती है और आपको 20वें वर्ष में आय आपको निकालना है कि कितनी होगी। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे, तो आपको यहाँ पे निकालना है एस ट्वेंटी, ठीक है ना। ओके, तो एस ट्वेंटी यदि यहाँ पर आपको निकालना है तो लगा दीजिए formula N by two. But यहाँ पे थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, एक चीज़ हो रही है यहाँ पे, देखिए एक अपन सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं कि 19 वर्ष तक बढ़ती है तो उसके 20 वर्षों में आय क्या होगी। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं तो आपको थोड़े से कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर होंगे। मान लो किसी इंसान की आय जो है दस हज़ार रुपये है, ओके, वो दस हज़ार रुपये जा कर के इन्वेस्ट करता है और फिर हर साल उसकी आय जो है एक एक हज़ार रुपये बढ़ जाती है, ठीक है ना। दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता है और हर साल उसकी आय जो है एक हज़ार रुपये बढ़ जाती है, मतलब उसके पास इनिशियल अमाउंट कितना था, दस हज़ार, ठीक है ना। दस हज़ार जो है उसके पास इनिशियल अमाउंट था और एक हज़ार रुपये उसकी आय जो है हर साल बढ़ जाती है, तो एक साल के बाद ए वन उसकी आय कितनी हो जाएगी, ग्यारह हज़ार, ओके। फिर एक साल के बाद एक हज़ार बढ़ गई तो दूसरे साल ख़त्म होने पर उसकी आय कितनी होगी, बारह हज़ार। तीसरे साल ख़त्म होने पर उसकी आय कितनी होगी, तेरह हज़ार। चौथे साल ख़त्म होने पर उसकी आय कितनी होगी, चौदह हज़ार। और पांचवें साल ख़त्म होने पर उसकी आय कितनी होगी, पंद्रह हज़ार। तो ये पांचवें साल के ख़त्म होने पर इसकी आय आई है पंद्रह हज़ार, मतलब उसके पास जो पहले साल ख़त्म होने पर उसकी आय आ गई ग्यारह हज़ार, दूसरे साल ख़त्म होने पर उसकी आय हो गई बारह हज़ार, तीसरे साल ख़त्म होने पर इतनी चौदह और ये ख़त्म होने पर पंद्रह, ठीक है ना। तो यहाँ पर कह रहा है कि 19 वर्ष तक ये काम हो रहा है तो 20 वर्षों में प्राप्त आय आपको बताना है। तो ये समझिए कि आपको एस ट्वेंटी निकालना पड़ेगा कि एस नाइनटीन निकालना पड़ेगा, बताओ भाई के के क्या करना पड़ेगा, एस नाइनटीन या एस ट्वेंटी?
सर एस ट्वेंटी ही मेरे अकॉर्डिंग। सर जो ए वन है वो दस हज़ार मानेंगे कि ग्यारह हज़ार मानेंगे?
नहीं नहीं, वो ये सिचुएशन अलग थी। ये सिचुएशन अपन ने इसलिए समझी है कि आ, मतलब पहले वो पैसा लेकर के जाता है, एक साल के बाद उसको इतना पैसा मिलता है।
यस
मतलब जब एक साल कंप्लीट हो जाता है तो एक साल में उसको इतना पैसा मिलता है। अब ये कह रहा है कि उस पर जो लड़के बंदे पर ब्याज लगा है वो 19 साल का लगा है, ठीक है ना।
सर वो कहना ये चाहता है क्वेश्चन
हम्म
कि तीन लाख से शुरू हुआ, उन्नीस वर्षों तक बढ़ी तो टोटल बीस वर्षों में कितनी रुपए कमा ले?
देखिए 19 वर्षों तक बढ़ी ना।
Yes sir.
हाँ तो भाई 19 वर्ष, देखो तीन लाख रुपए लेके गया कोई बंदा,
Yes sir.
अब तीन लाख रुपए लेकर के गया तो पहले साल में उसके खाते में दस हजार रुपये बढ़ गए, ठीक है ना। तो पहले साल के बाद एक साल में, हाँ तो ये पहला टर्म था, ये सेकेंड टर्म है, सही बात है भाई। फर्स्ट टर्म तो ये बनेगा,
Yes sir.
Second term ये बनेगा, हाँ या ना।
Yes sir.
और 19 साल के बाद जो टर्म बनेगा वो बीसवां टर्म बनेगा, और ये आएगी 20 साल की बचत, यानी कि एस ट्वेंटी ही निकालना पड़ेगा, राइट। तो S twenty equal to twenty by two, two into A, ठीक है,
Yes.
Two into A plus N minus one, twenty minus one into D, इसको कर लीजिए तो ये आंसर आ जाएगा। देखिए इसको करता हूँ मैं, S twenty equal to N by two यानी twenty by two, two into A, two into three lakh plus N minus one into D, ये हो जाएगा। तो ये कितना हो गया दस, ये हो गया छः लाख, ट्वेंटी माइनस वन मतलब नाइनटीन, चार जीरो, तो ten six one two three four five one nine zero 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 zero, add कर देना इतना, zero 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 nine seven, और लास्ट में टेन से मल्टीप्लाई है तो एक और जीरो आ जाएगा, तो सात नौ जीरो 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 और एक और जीरो, ठीक है, ये होगा इसका सम। बीस साल के बाद इतनी बचत हो जाएगी इनकी। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उस गुणोत्तर श्रेणी का बारहवां पद ज्ञात कीजिए जिसका आठवां पद एक सौ बयानवे है। तो T eight equal to one ninety two आपको कह रहा है कि बारहवां पद आपको ज्ञात करना है। आठवां पद आपको एक सौ बानवे दिया गया है, सर्वानुपात दो दिया गया है। तो हम जानते हैं कि आठवां पद होता है ए आर की power eight minus one equal to one ninety two, A into R की power seven equal to one ninety two, R into two की power seven one ninety two. Clear है? बारहवां पद हमें निकालना है, तो ए इक्वल टू कितना आ गया वन नाइन्टी टू अपॉन टू की पावर सेवन। तो बारहवां पद निकालना है, ए ट्वेल्व इक्वल टू होगा ए आर की पावर इलेवन। क्यों? क्योंकि ए आर की power twelve minus one that is equal to A into R की पावर इलेवन। तो ए मेरे पास कितना आ चुका है? ए मेरे पास आ चुका है एक सौ बानवे अपॉन दो की पावर सात, और आर कितना आया है दो की पावर इलेवन। ठीक, तो यहाँ पे एक सौ बानवे है और इंटू ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो की पावर ग्यारह माइनस सात, एक सौ बानवे गुणे दो की पावर ग्यारह में से सात गए तो दो की पावर चार, एक सौ बानवे गुणे सोलह। ए आर की पावर एन माइनस वन। ठीक है ना सब कुछ। सोलह दूने बत्तीस की दो हासिल तीन, सोलह गुणे नौ एक सौ चौवालीस, पैंतालीस छियालीस सैंतालीस, हासिल चौदह, सोलह एकम सोलह, सोलह और चौदह, छः चार दस की शून्य, दो दो तीन, तीस बहत्तर। तो करेक्ट आंसर कितना होगा थ्री जीरो सेवन टू, ये इसका पद होगा। चलिए, तो ये भी डन हो गया, ये तो हो गया पहले। अगला क्वेश्चन है कि साइन एक्स का प्रथम सिद्धांत से अवकलज ज्ञात कीजिए। प्रथम सिद्धांत से अवकलज ज्ञात कीजिए। तो ये क्लास में आपको कराया हुआ था कि साइन एक्स का प्रथम सिद्धांत से अवकलज कैसे ज्ञात करा जाता है। देन इसके बाद है limit x tends to zero a x plus b cos x. चलिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। क्या कहा जा रहा है कि limit x tends to zero, यदि मैं limit x tends to zero ऊपर से एक्स कॉमन ले लूँ तो कितना बच गया ए प्लस कॉस एक्स, और नीचे कितना है बी साइन एक्स। और हम जानते हैं कि Sine x upon x और एक्स अपॉन साइन एक्स कितना होता है वन, तो limit x tends to zero x upon sine x अलग कर लिया और limit x tends to zero a plus cos x upon b, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, ये तो हो गया one into a plus cos zero की value one upon b, answer आएगा one plus a by b, ये आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समीकरण इतने की त्रिज्या और ये ज्ञात कीजिए। दो पार्ट हैं इसमें, पहला पार्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट है, दूसरा पार्ट तो बहुत ही हलवा आया है। चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। देखिए समीकरण जो दिया गया आपके पास में x square plus y square, तो यदि x square plus y square minus four x minus eight y minus forty five equal to zero है, यदि तुलना करूँ मैं इसकी x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero से, तो टू जी की वैल्यू है माइनस फोर और टू एफ की वैल्यू कितनी है माइनस का एट। तो एक सेकेंड वेट करिए, हाँ, सो जी इक्वल्स टू कितना हो गया, two g equals to minus four और two f equal to minus eight, तो जी इक्वल्स टू हो गया माइनस टू और एफ इक्वल टू कितना हो गया माइनस का फोर। तो जो हमारे पास सेंटर होता है, सेंटर होता है माइनस जी माइनस का एफ, तो ये हो जाएगा टू कॉमा फोर। और जो रेडियस होती है वो होती है under root g square plus f square minus c, तो जी का स्क्वायर दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, और माइनस सी मतलब minus of minus forty five, तो ये हो गया बीस प्लस पैंतालीस, आंसर कितना आ गया अंडर रूट सिक्सटी फाइव, यानी त्रिज्या जो होगी वो कितनी होगी रूट का पैंसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन इसी में था, स्लाइड में ही था, देखा नहीं अपन ने, चलिए तो कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, नाभि दो कॉमा जीरो और नियता एक्स बराबर माइनस टू वाले परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए। नाभि जी दो कॉमा जीरो है और नियता कितना है x equal to minus two, तो चलिए ड्रॉ करते हैं इसको। नाभि कितनी दी गई है दो कॉमा जीरो और नियता कितनी है दोस्तों माइनस टू, एक्स बराबर माइनस टू। तो ये देखिए, ये लीजिए नाभि दो कॉमा जीरो और नियता कितनी है माइनस टू कॉमा जीरो, नियता का समीकरण है एक्स बराबर माइनस टू। तो हम जानते हैं कि जो ये होता है परवलय का क्या बोलना चाहिए, शीर्ष। वो नाभि और नियता के बिल्कुल मध्य में होता है, नियता का मध्य बिंदु होता है। तो यदि आप दोनों को जोड़ेंगे तो इसका मध्य बिंदु आएगा जीरो कॉमा जीरो, तो मतलब परवलय कुछ इस तरीके से आएगा। और परवलय के इस तरीके से जाने के कारण जो समीकरण बनेगा y बराबर फोर ए एक्स, तो y square equal to, y square equal to four, a कितनी है टू इंटू एक्स, तो परवलय का समीकरण हो गया y बराबर y square equal to eight x. ये बन जाएगा हमारा समीकरण परवलय का। चलिए, तो ये सवाल भी कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद अगले सवाल जो था ट्रिग्नोमेट्री का था, और ज़्यादातर बच्चों ने इसमें गलती करी है। दूसरा पार्ट तो चलिए, दूसरा पार्ट तो कुछ सही भी है, पहले पार्ट में बहुत ज़बरदस्त गलतियाँ हुई हैं और ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन फॉर्मूले की वजह से ही गलत होते हैं। तो देखिए कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। पहला पार्ट जो आपके पास में है, पहला पार्ट में sine five x plus sine three x और माइनस का कितना साइन टू एक्स, और नीचे है अपने पास में cos five x minus cos x. Okay, तो देखिए sine five x plus sine x क्या कंडीशन बनेगी आपके पास में, sine C plus sine D equal to two sine C plus D by two और cos of C minus D by two. Okay, और यहाँ पे कितना हो गया,
साइन के इंटू में टू भी है सर।
टू एक्स है, थैंक यू। तो फाइव एक्स और साइन फाइव एक्स और साइन थ्री एक्स, नहीं नहीं कुछ गड़बड़ हो रही है।
सर साइन के इंटू में टू है वो।
देखो पाँच और साइन एक्स है ये, ये मिस्टेक लिखी मैंने। ओके, यहाँ पे आएगा साइन एक्स और minus two sine three x, पूरा क्वेश्चन ही गलत लिखा मैंने। यहाँ पे आएगा टू साइन थ्री एक्स, अब ठीक है, और कॉस फाइव एक्स, ठीक है। तो sine five x plus sine x equal to sine five x plus x by two and cos of five x minus x by two minus two sine three x upon में cos C minus cos D का फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है cos C minus cos D का, two sine C plus D by two और sine of D minus C by two या minus sine C minus D by two, ये होता है फॉर्मूला। चलिए तो यहाँ पे भी टू होता है, भूल गया था मैं। तो देखिए नीचे से टू टू कैंसिल, ऊपर से कॉमन लेके कैंसिल कर दीजिए, क्या बच गया finally sine six x by two यानी कि sine three x into cos of five x minus four x, तो cos two x minus sine three x divided by minus का साइन पाँच एक्स यानी कि थ्री एक्स और साइन का पाँच एक्स में से एक्स गए तो फोर एक्स अपॉन टू यानी कि टू एक्स। अब यहाँ से आप ऊपर से साइन थ्री एक्स कॉमन ले लें तो कितना बच गया cos two x minus one और नीचे साइन थ्री एक्स है और इनटू में कितना माइनस साइन टू एक्स, ये कैंसिल हो गया। अगर माइनस साइन को आप ऊपर दे दें तो बन जाएगा one minus cos two x और नीचे बन जाएगा साइन टू एक्स, और one minus cos two x जो होता है अपॉन साइन टू एक्स, तो one minus cos two x equal to होता है टू साइन स्क्वायर एक्स और साइन टू एक्स होता है two sine x into cos x, तो टू से टू कैंसिल, साइन से sine cancel, sine upon cos कितना आ गया tan x is the answer, hence proved. यही प्रूफ करना था। पहला पार्ट तो प्रूफ हो गया है, दूसरा पार्ट भी देख लेते हैं। दूसरा पार्ट ये दिया हुआ है कि टेन थ्री एक्स, चलो ले ही चलते हैं, कॉपी तो है ही है वो। दूसरा पार्ट देखिए, दूसरा पार्ट तो एक रट चुका होता है बच्चों को कैसे सॉल्व करना होता है। इस तरीके से tan three x equal to होता है tan x plus two x. Now tan three x equal to formula लगाइए, tan x plus tan two x upon one minus tan x into tan two x. So tan three x का multiply one minus tan x into tan two x equal to tan x plus tan two x. Clear है? टेन थ्री एक्स का वन के साथ multiply tan three x minus tan x into tan two x into tan three x equal to tan x plus tan two x. तो अब यदि यहाँ पर आप इसको ले आएँगे तो tan three x minus tan two x minus tan x equal to, ये चीज़ उधर चली जाएगी तो आंसर कितना हो जाएगा tan x into tan two x into tan three x. यही प्रूफ करना था हमको, हैंस प्रूव्ड। चलिए आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। यस, ये क्वेश्चन नंबर 21 दिया हुआ है, 21 भी इजी है और इसके और में जो दिया है गया वो भी ठीक ठाक क्वेश्चन है, तो करते हैं इसको। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है कि x plus I Y equal to A plus I B upon A minus I B. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? समीकरण नंबर एक ले लीजिए, दोनों पक्षों का इसमें आप कॉन्जुगेट लीजिए, संयुग्मी ले लीजिए। तो यहाँ भी संयुग्मी लिया, अभी मत लो इसको, नंबर वन रहने दो। अब ले लो संयुग्मी लेने पर, तो x माइनस आई वाई, इसका भी संयुग्मी a माइनस आई बी और इसका a प्लस आई बी, समीकरण नंबर दो हो गया ये। अब एक का दो से गुणा कर दीजिए, तो x माइनस आई वाई और x प्लस आई वाई दोनों का गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा x square minus I Y का स्क्वायर, ऊपर हो जाएगा a plus I B into A minus I B और नीचे हो जाएगा ए माइनस आई बी। थोड़ा वेट कीजिए एक मिनट प्लीज़। नीचे हो जाएगा A minus I B into A plus I B. तो चलिए इसको सॉल्व कीजिए, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, ये हो गया प्लस वाई स्क्वायर, ये हो गया A square plus B square और ये भी हो गया A square plus B square. ये कैंसिल हो गया तो answer x square plus Y square equal to कितना आ गया, वन। सो फाइनली आंसर आपका इसका कितना आ गया है, वन आ गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सेकेंड वेट कीजिए थोड़ा। तो देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। ये अपने पास क्वेश्चन दिया है आई टू दी पावर 18। तो हम जानते हैं आई की पावर 18 को हम लिख सकते हैं आई की पावर 16 इंटू दो और प्लस वन की पावर 25 को वन रहने दो और नीचे हो गया आई की पावर 25। सो आई की पावर 16 तो वन होता है, क्या बचा ये आई का स्क्वायर प्लस वन अपॉन ये हो जाएगा आई की पावर 24 इंटू आई की पावर 1। तो आई स्क्वायर की value minus one plus one upon I की पावर 24 भी वन और अपॉन में आई का होल क्यूब शुरू से चला आ रहा है, देखो क्वेश्चन में ही। तो ये कितना कर दिया अपन ने, ये हो गया माइनस वन और वन अपॉन आई की पावर थ्री। तो वन अपॉन आई कितना होता है, वन अपॉन आई मतलब आई अपॉन आई, तो ऊपर हो गया आई और नीचे हो गया माइनस वन, तो माइनस वन और माइनस का आई की होल पावर थ्री। यदि मैं माइनस वन कॉमन ले लूँ अंदर ही अंदर से तो कितना बचेगा, वन प्लस आई की होल पावर थ्री माइनस वन का होल क्यूब और वन प्लस आई का होल क्यूब। तो माइनस वन का होल क्यूब कितना होगा, माइनस वन, और वन प्लस आई का होल क्यूब वन का क्यूब प्लस आई का cube plus three into one का square into I plus three into one into I का स्क्वायर। ये फॉर्मूला लगा दिया आपने A cube plus B cube का, ए प्लस बी के होल क्यूब का, सॉरी। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का वन, वन का क्यूब हुआ वन, आई क्यूब कितना हुआ माइनस आई, आई का क्यूब कितना हुआ माइनस आई, और प्लस हो गया ये थ्री आयोटा, और आयोटा स्क्वायर कितना हो गया माइनस वन, तो हो गया माइनस थ्री। तो ये माइनस वन है, वन माइनस थ्री कितना होता है माइनस टू, और आयोटा माइनस टू आयोटा कितना हो गया प्लस का टू आयोटा। तो माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना हो गया minus two minus sorry plus two minus two iota. तो यहाँ से टू कॉमन ले लें तो आंसर कितना आ गया one minus iota is your answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 का पहला पार्ट है, यदि किसी समांतर श्रेणी का एमवा पद एन और एनवा पद एम है तो आपको बताना है कि उस श्रेणी का कोई पद पूछा गया है कि उस श्रेणी का आपको बताना है कि कौन सा पद क्या होगा। एक सेकेंड, ये लीजिए क्वेश्चन ला दिया मैंने, आइए हल करें। किसी समांतर श्रेणी का एमवा पद एन है और एनवा पद एम है तो पीवा पद ज्ञात करना है। चलो भाई, तो क्या कंडीशन दी गई है, एमवा पद एन दिया गया है और एनवा पद एम दिया गया है। तो एमवा पद एन है मतलब A plus M minus one into D बराबर एन, और एनवा पद एम है मतलब A plus N minus one into D बराबर कितना है एम। चलिए माइनस कर दीजिए, ये भी माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस, तो ए से ए कैंसिल हो गया, डी कॉमन ले लिया, क्या बचा M minus one minus N और माइनस तोड़ देगा प्लस में, और ये हो गया N minus M. Plus one से minus one cancel, D bracket में एम माइनस एन बराबर एन माइनस एम, तो D equal to N minus M upon M minus N. ऊपर से माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो M minus N upon M minus N, cancel cancel, D कितना आ गया माइनस वन। डी की वैल्यू फर्स्ट में रख दीजिए, A plus M minus one into minus one equal to N, तो A minus M plus one equal to N, A equal to M उधर गया एन इधर गया माइनस वन। अब आपको बोला गया पी वहाँ पर, ए पी बराबर A plus P minus one into D, A की जगह कितना है M plus N minus one plus P minus one और डी की वैल्यू है माइनस वन, तो M plus N minus one और माइनस का पी और प्लस का वन, वन से one cancel, answer M plus N minus P. तो श्रेणी का पीवा पद कितना होगा, M plus N minus P, this is your answer. ये हो गया श्रेणी का पीवा पद। चलिए अगला देखिए, अगला इसका जो पार्ट दिया गया है बाईसवें का सेकंड पार्ट है, अनुक्रम आठ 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 और आठ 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 इस तरीके की श्रेणी दी गई है। इसके आपको एन पदों का योगफल ज्ञात करना है। चलिए आइए देखते हैं किस प्रकार से इसके एन पदों का योगफल ज्ञात करेंगे। तो अपन इसको लिख लेते हैं एस एन इक्वल टू आठ प्लस आठ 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 प्लस आठ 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 plus up to up to up to इसके दिए गए हैं कितने एन पद दिए गए हैं, ठीक है। चलिए तो एस एन बराबर यहाँ से आठ कॉमन ले लीजिए, तो कितना आया एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस इस तरीके से है एन पद जितने भी हैं यहाँ पे। अब देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक विशेष प्रकार होता है यहाँ पे कि आठ है, हम नौ का भाग देते हैं और प्रत्येक पद में नौ का गुणा, तो नौ प्लस निन्यानवे प्लस नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्लस डब टू डब टू इस तरीके से एन पद। तो एस एन बराबर आठ बटे नौ, इसे क्या लिख सकते हैं आप, दस माइनस एक प्लस दस की पावर दो यानी सौ माइनस एक प्लस दस की पावर तीन माइनस एक plus up to up to एनवें पद में क्या आएगा, दस की पावर एन माइनस एक, इस तरीके से। तो एक बार फिर से इस सीरीज़ को लिखता हूँ मैं, क्या लिखूँगा, एस एन इक्वल टू आठ बटे नौ क्या बना है, दस माइनस एक प्लस दस की पावर दो माइनस एक प्लस दस की पावर तीन माइनस एक plus dot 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 ten to the power N minus one. देखिए अब इसके टर्म को आपको समेटना है, तो आठ बटे नौ, यहाँ पे दस है, ये दस की पावर दो है प्लस दस की पावर तीन है, करते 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 कितने हैं, दस की power N minus one minus one plus one plus one plus one, करते करते कितने एन पद हैं। ओके, तो देखिए S N equal to eight by N nine. अब ये क्या बन गया, ये जी पी बन गई, गुणोत्तर श्रेणी बन गई है, किसकी, दस की। तो फॉर्मूला क्या होता है, A R to the power N minus one upon R minus one, sorry, तो दस, दस की power N minus one upon दस माइनस वन माइनस कितना हो जाएगा एन।
आठ बटे नौ, यहाँ कितना आ जाएगा दस बटे नौ, और यहाँ टेन की पावर एन माइनस वन, और माइनस का कितना एन, यही आपका आंसर होगा। और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, परंतु यहाँ तक भी आपका बिल्कुल ठीक है, राइट आंसर है। तो यहाँ तक भी यदि आप करके आए हैं तो आपको इसमें पूरे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या था भाई, ये हो गया। हम्म, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन पे आ गए। काफ़ी बड़ा पेपर था, तीन घंटे का पेपर हम लगभग ख़त्म ही करने वाले हैं। तो देखिए बिंदु दो कॉमा दो से जाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके द्वारा अक्षों से काटे गए अंतःखंड का योग नौ है। ओके, तो मान लिया भाई हमने कि कोई रेखा है वो अक्षों से अंतःखंड काटती है, एक इधर ए काट रही है, इधर बी काट रही है। तो रेखा का समीकरण क्या होगा, x upon A plus Y upon B equal to one, ये रेखा का समीकरण है। अब कंडीशन क्या दे रखी कि रेखा जो है उससे काटे गए अंतःखंडों का योग दो है, मतलब ए प्लस बी बराबर सॉरी नौ है, ए प्लस बी बराबर नाइन, तो बी इक्वल टू कितना हो गया नाइन माइनस ए। तो कंडीशन क्या बैठेगी अपने पास में, x upon A plus Y upon nine minus A equal to one. ठीक है, इसको इक्वेशन नंबर ए दे दीजिए। अब देखिए ये जो रेखा है दो कॉमा दो से होके जा रही है, तो दो कॉमा दो से संतुष्ट करा दीजिए, तो two upon A plus two upon nine minus A equal to one. Two common ले लीजिए, one upon A plus one upon nine minus A equal to one. यहाँ से वन के नीचे कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। चलिए वर्ग समीकरण बन जाएगा, सॉल्व कर दीजिए। ऊपर हो गया नाइन माइनस ए, इधर हो गया प्लस ए, और यहाँ हो गया A into nine minus A बराबर एक बटे दो। ए से ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया, nine upon nine A minus A square equal to one by two. हल कीजिए तो नौ गुणे दो कितना हुआ अठारह बराबर nine A minus A square. A square को उधर लेकर के आइए तो ए स्क्वायर और माइनस का नाइन ए, ठीक है, माइनस का नाइन ए और प्लस का अठारह equal to zero, A square. ऐसे नंबर मल्टीप्लाई करने पर नौ आए और अठारह आए तो छः और तीन, तो ए स्क्वायर माइनस छः ए माइनस तीन ए प्लस अठारह इक्वल टू ज़ीरो। तो A common A minus six और minus three common A minus six equal to zero, तो A minus six A minus three equal to zero, तो ए इक्वल टू तीन और ए इक्वल टू छः। दो हमारे पास बिंदु आ गए हैं कि ए के दो मान आए हैं, ए इक्वल टू तीन और ए इक्वल टू छः, और बी कितना है, बी बराबर है नाइन माइनस ए। तो देखिए बी इक्वल टू है नाइन माइनस ए, तो ए के दो मान है अपने पास, एक है तीन एक है छः। तो जिस समय एक होगा तीन तो बी बराबर नौ माइनस तीन बराबर कितना छः, तो क्या जोड़ी बन गई, ए बराबर तीन और बी बराबर छः। तो समीकरण क्या होगा रेखा का, एक्स अपॉन तीन प्लस वाई अपॉन छः इक्वल टू वन। और जिस समय ए की वैल्यू छः है तो बी की वैल्यू देखिए कितनी निकलेगी, बी इक्वल टू हो जाएगी नाइन माइनस बी यानी nine minus six equal to three. तो क्या बनेंगे अपने पास बिंदु, अंतःखंड क्या बनेंगे, A equal to six and B equal to three. तो कंडीशंस बनेंगी x upon six plus y upon three equal to one. तो ये हमारे पास दो संभव समीकरण आएँगे यहाँ पर। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, जो लास्ट क्वेश्चन इस पेपर का है। कह रहा है यदि मूल बिंदु से उस रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई p हो जिस पर अक्षों से काटे गए अंतःखंड ए और बी हो तो दर्शाइए कि इतना है। देखिए आपसे ये कहा जा रहा है कि कोई आपके पास रेखा है और उसके द्वारा अक्षों से काटे गए अंतःखंड ए और बी हैं। ये देखिए, तो ये है ए अंतःखंड और ये है बी अंतःखंड। तो कह रहा है कि सिद्ध करो कि इस पर मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई पी का मान ये होगा, ये सिद्ध करना है। तो देखिए अपने पास रेखा का समीकरण क्या होता है, अंतःखंड रूप में रेखा का जो समीकरण अपने पास बनता है वो क्या बनता है, x upon A plus y upon B equal to one, ठीक है ना, x upon A plus y upon B equal to one. अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ one upon A into x plus one upon B into y equal to one. अब आपको याद होगा रेखा का जो अभिलंब रूप होता है, रेखा का अभिलंब रूप जो हुआ करता है, मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई निकालना है, मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई। तो जो रेखा का अभिलंब रूप हुआ करता है उसमें अभिलंब रूप क्या बनता है, x cos alpha plus y sine alpha equal to P, ये बनता है रेखा अभिलंब अभिलंब रूप, ठीक है ना। और यदि मैं इसको तुलना कर दूं यहाँ पे तो ये x into one upon A plus y into one upon B equal to one. मुझे ये जो समीकरण दिया गया है इस समीकरण को अभिलंब रूप में बदलना पड़ेगा। और हमने बताया था कि अभिलंब रूप में बदलने के लिए p क्या होता है, किस समीकरण के लिए, सामान्य समीकरण के लिए a x plus b y plus c equal to zero के लिए। मैं लिख देता हूँ एक बार और कि भाई a x plus b y plus c equal to zero के रूप का समीकरण हो तो p बराबर होता है ठीक है, P इक्वल टू क्या होता है, P इक्वल टू होता है C upon under root A square plus B square का मॉड, ये होता है अभिलंब से डाले गए लंब की लंबाई। तो यहाँ पे P इक्वल टू C की जगह कौन बैठा है, one upon under root one by A का square plus one by B का स्क्वायर, ठीक है ना। P equal to one by A का square plus one by B का स्क्वायर, ठीक है। एक काम करिए, इसको नीचे वाले को ऊपर ले जाइए, ऊपर वाले को नीचे ले जाइए, अगले पेज में दिखाते हैं कैसे होगा। तो P equal to one upon under root one by A का square plus one by B का स्क्वायर, तो ये पूरा का पूरा ऊपर जाएगा, ये P नीचे आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, under root one by A का square plus one by B का square equal to one upon P हो जाएगा। दोनों पक्षों का वर्ग ले लीजिए, one upon A square plus one upon B square equal to one upon P square. यही सिद्ध करना था हमें, डन। तो यही हमें क्या करना था, सिद्ध करना था। तो इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा पेपर क्लास ग्यारहवीं 2023 का यहाँ पे समाप्त होता है। हमने इसको कर लिया है। आप लोग भी इसको जितने लोगों ने देखा या जितने लोग देखने वाले हैं, इसको पूरा पूरा पेपर एक बार अपनी कॉपी में भी करके लाइए और इसको चेक कराइए, जिससे कि आपको इसका मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रॉफिट हो सके, आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकें। चलिए तो ठीक है, यहीं पर इस क्लास को एंड करते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।